22 साल पहले खरीदे मकान और गृहस्थी के सामान पर दबंग ने किया कब्जा। महिला ने एसपी से की शिकायत। shivpuri जिले के सतनवाड़ा में मकान और गृहस्थी के सामान पर जबरन कब्जा करने का मामला सामने आया है। सोमवार को एसपी ऑफिस पहुँची एक महिला ने इसकी शिकायत पुलिस अधीक्षक को दर्ज कराते हुए मकान पर से कब्जा हटाए जाने की गुहार लगाई है। जानकारी के अनुसार मालती पत्नी नरेंद्र जाटव निवासी सतनवाड़ा हाल निवासी छोटा लुहारपुरा shivpuri ने बताया कि उसके पति नरेंद्र जाटव ने 22 साल पहले दर्शन पुत्र गणपत निवासी सतनवाड़ा के आधिपत्य व स्वामित्व का एक भवन सतनवाड़ा में क्रय किया था। उक्त मकान पर विक्रेता के पुत्र जीते उर्फ ब्रिजेश जाटव ने कुछ दिनों पहले जबरन कब्जा कर लिया। इसके साथ ही मकान में रखे सामान एक बक्सा जिसमें पहनने, ओढ़ने और बिछाने के कपड़े व चांदी की पायल, सोने के टॉक्स, सोने का पैंड एवं गृहस्थी का सामान जैसे रसोई के बर्तन, छोटा वाला सिलेंडर, छोटा वाला चूल्हा आदि भी रखा हुआ था। उसे भी उक्त जीते ने अपने पास रख लिया है और उसकी पत्नी व उसकी मां हमें मकान में घुसने नहीं दे रही है। कहने पर लड़ाई झगड़ा करने व गाली गलौज की जाकर जान से मारने की धमकी व झूठे केस में फंसाने की धमकी दी जा रही है। पीड़िता ने पुलिस अधीक्षक को आवेदन देकर मकान से कब्जा हटवाने की गुहार लगाई है।
क्या नाम है आपका?
मालती जाटव।
कहाँ से हो?
मैं यहीं से shivpuri से हूँ।
क्या
मेरे मायका यहीं पर है, सतनवाड़ी ससुराल है।
क्या समस्या लेकर आए हो आप एसपी ऑफिस?
हम्म, सर मेरा मेरे जेठ के लड़के ने मेरी मकान पर कब्जा कर लिया है, ताला तोड़ के रहने लगा और मेरा सामान था पता नहीं है कहाँ गुम कर दिया उसने। और शिकायत करने आई थी सर, वहाँ गए थे तो हमें मारने मारने मरने की धमकी देने लगे।
इसके इसका शिकायत आपने shivpuri सिटी कोतवाली में की?
हाँ कोतवाली में नहीं, यहाँ पर यहाँ पर करने आई थी मैं।
तो थाने नहीं गए आप?
थाने डर के मारे गए नहीं है सर, वो का तो मार नहीं लगे वहाँ, थाने पास में ही है वहाँ।
तो क्या चाहते हो आप?
सर मुझे मेरा मेरा मकान का मकान पैसे हट जाए, मुझे मेरा मकान मिल जाए।